अगर आप protocooperation टॉपिक नहीं पढ़े हैं, बहुत अच्छी बात है, आज हम लोग फ्रेशली इसको समझ लेंगे। लेकिन अगर आप पढ़ लिए हैं तो जरा एक मेरा सवाल का जवाब दीजिएगा। सवाल है कि protocooperation टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं और उसमें यही तीनों एग्जाम्पल्स आपको पूछा गया कि बताइए hermit crab और sea anemone के बीच क्या रिलेशनशिप है, या फिर टीक bird और राइनोसेरस के बीच क्या रिलेशनशिप है, और bird या crocodile के बीच में क्या रिलेशनशिप है। आप क्या आंसर दोगे? और आपको आंसर पता है कि ये protocooperation होगा, लेकिन ऑप्शन में ही protocooperation नहीं है। अब आप क्या करेंगे? आप फटाक से क्या करेंगे कि लास्ट ऑप्शन रहेगा, इनमें से कोई नहीं, उसको टिक करके आ जाएंगे और खुशियां मनाएंगे कि अरे ऑप्शन में ही नहीं था protocooperation. ठीक है, हम क्वेश्चन को सही कर लिए, लेकिन आप my dear students गलती करके आ गए हैं, क्योंकि हम पहले भी बोल रहे थे कि इकोलॉजी बेहद ही सिंपल टॉपिक है, लेकिन इसका जो कंसेप्ट बेहद आसान है, लेकिन ऑप्शन और जो क्वेश्चन पूछा जाता है वही में घमासान है, राइट। तो मैं आपको बताता हूं कि देखिए इसका आंसर कैसे चेंज हो जाएगा, इसका रीजन भी देता हूं आपको। देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है ये सब एग्जांपल्स देकर के कि टीक bird और राइनोसेरस में क्या रिलेशनशिप है और ऑप्शन में protocooperation नहीं है, तो उस केस में आंसर चला जाता है कॉमेंसलिज्म। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर को लगता है कॉमेंसलिज्म में क्या होता है, एक को फायदा होता है और एक को कोई भी ना फायदा या नुकसान नहीं होता है, प्लस और जीरो का रिलेशनशिप होता है। तो उसको लगता है कि चलो यार बाय the way bird और crocodile का example है, तो इसमें bird जो लीच वगैरह को खाया तो bird को तो फायदा हुआ, लेकिन मान लेता है कि इस crocodile को, ठीक है, कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि इसके मुंह में जोंक लगे हुए थे और अगर जोंक दो चार रह भी जाते हैं तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम तो बहुत शक्तिशाली प्राणी, बहुत खून है हमारे बॉडी में। समझेंगे तो और ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। तो इसलिए बोलते हैं कि इस टॉपिक को ध्यान से समझे, और जो जो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जामिनेशन में, मैं उसको पहले ही क्लियर कर दे रहा हूं। अगर आप मेरे क्वेश्चन के पैटर्न को फॉलो करेंगे, पिछले वीडियो में जाएंगे तो आपको दिखेगा कि जो भी ट्रिकी सवाल होते हैं मैं आपसे डील कर जरूर करता हूं। आइए फटाफट पढ़ लेते हैं। पढ़ रहे हैं हम लोग protocooperation. इसका सिंबल इस तरीके से होता है, ए स्पीसीज बी स्पीसीज दोनों का प्लस और स्लैश, ठीक है। डिफिनीशन ये कहता है कि it is a relationship in which both species are benefited but can live separately. मतलब दोनों स्पीसीज को फायदा होता है, लेकिन अगर दोनों को अलग अलग भी रख दिया जाए तो जिंदगी उनका मस्त चलेगा, कोई ज्यादा दिक्कत आने वाला नहीं है। कॉमेंसलिज्म में ऐसा या फिर म्यूचुअलिज्म में ऐसा नहीं था, अगर दोनों को अलग कर दिया जाए तो उनका प्रॉब्लम हो जाता था उनके दिनचर्या में या फिर उनका लाइफस्टाइल में, राइट। बट यहाँ पे ऐसा सच नहीं है, इसलिए इसको और भी नाम से जाना जाता है, that is called the obligatory relationship भी जाना जाता है इसको, इसको फैकल्टेटिव रिलेशनशिप भी बोला जाता है, इसको ऑप्शनल रिलेशनशिप भी बोला जाता है। तो ये तीन नाम आप जरूर ध्यान रखिएगा। आते हैं सबसे फर्स्ट example. फर्स्ट example है hermit crab और sea anemone. sea anemone आपका ये दिख रहा है, hermit crab ये दिख रहा है। देखिए रिलेशनशिप कैसे है। sea anemone उनका इस तरीके से उसका सरफेस है, तो ये क्या करते हैं कि hermit crab के ऊपर बैठ जाते हैं। अब जहां जहां hermit crab जाएगा वहां वहां ये भी इस पे लदा करके hermit crab चले जाएंगे, फायदा हो जाएगा, ट्रेवलिंग आसान हो जाएगा, ट्रेवल करने में इसको पैसा खर्चा नहीं करना पड़ेगा। hermit crab को भी कैसे फायदा होगा, क्योंकि ये डेंजरस है। कौन?
sea anemone dangerous है, तो इसको कोई बाल बाका नहीं कर पाएगा, दोनों को फायदा हो गया। लेकिन अगर दोनों को अलग-अलग भी कर दिया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मस्त अपना जिंदगी जिएंगे। रिलेशनशिप को protocooperation. अगला है टीक bird राइनोसेरस। अब राइनोसेरस है, इसके शरीर में बहुत सारे टिक्स हो जाते हैं जो कि उनके खून को चूसते रहते हैं, तो इसके ऊपर एक, अ, bird हमेशा देखने के लिए मिल जाता है, that is called the tick bird, ठीक है। टीक bird क्या करते हैं कि इस टिक्स को चुनते हैं और खा जाते हैं, फायदा हो जाता है bird को, उनका भोजन मिल जाता है। और इस राइनोसेरस को क्या फायदा हो जाता है कि इनका जो खून चूसने वाले जो टिक्स थे, जिनका खून चूस रहे थे, वो अब खत्म हो गए, तो उनका प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगा, खून अब बच जाएंगे। अगला example है बर्ड्स और crocodile. जब crocodile, अ, बाहर निकल करके धूप सेकने के लिए आते हैं सरफेस पे, उस समय जब वो शिकार करते हैं या फिर पानी में हमेशा रहते हैं तो उनके दांतों में बहुत सारे जोंक फंस जाते हैं, लीच फंस जाते हैं। तो क्या करते हैं कि ये जो बर्ड्स वगैरह हैं, जो भी कोई भी bird हो सकता है, वो आते हैं और जब ये मुंह खोल करके इस तरीके से सो रहा होता है ये हमारा crocodile, तो उस समय आता है bird आराम से और जोंक को निकाल निकाल कर खा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि अरे अगर ये खाने के लिए उसके मुंह में घुसता होगा तो मुंह बंद कर देता, शिकार कर लेता होगा। नहीं, ध्यान देने वाली बात है कि crocodile तभी वो शिकार, अ, सरफेस पे आती है धूप सेकने के लिए जब उसका पेट पूरा का पूरा भरा हुआ रहता है। उस समय ये छोटे-छोटे बर्ड्स को खा करके क्या करेगा, बड़ा शिकार करके आई, तो इसलिए उनको मारती भी नहीं है और उसको फायदा भी होता है कि उसका जोंक निकल जाता है। जब जोंक निकलता है रिलीफ महसूस होता है और ये रिलेशनशिप होता है, दोनों को फायदा हो जाता है। लेकिन अलग-अलग भी कर दे तो कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। अभी हम वही बता रहे थे कि अगर क-, ठीक है, अगर इसमें से बर्ड्स जोंक ना निकाल पाए, बोले ठीक है हम थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी घटेगा लेकिन ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए आंसर, अ, चला जाता है क्या, कॉमेंसलिज्म चला जाता है, क्योंकि हमेशा आपको एग्जामिनेशन में जब जाना है तो बेस्ट आंसर ढूंढना होता है, है ना आपको, और इकोलॉजी में इस तरह का गलतियां आप अक्सर करते हैं, ठीक है। अगला है ग्राफ। ग्राफ में देखिए यह है पॉपुलेशन डेंसिटी और इधर है टाइम का ग्राफ। देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है टी, टी वन और यहाँ पे हो जाता है, एंड हो जाता है टी टू। देखिए ये शुरू से स्टार्ट क्यों नहीं हो, क्योंकि पहले से हो सकता है कि sea anemone कहीं पे थे, हो सकता है कि एक जो hermit crab है वो कहीं पे पड़े हुए थे, दोनों का जिंदगी मस्त चल रहा था, लेकिन जब दोनों साथ साथ आए तब दोनों को फायदा होना स्टार्ट किया। तो जब दोनों स्पीसीज, ए स्पीसीज और बी स्पीसीज आए तो दोनों को फायदा होने लगा और इनका ग्राफ, पॉपुलेशन डेंसिटी का जो ग्राफ है वो क्या होने लगा, बढ़ने लगा, तो दोनों को फायदा हो गया। और फिर जब दोनों आपस में अलग हो जाएंगे तो फिर इनको कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए ग्राफ कंटिन्यू नहीं हुआ, रुक गया है। एक और ग्राफ जो कि कॉमेंसलिज्म में नहीं बता पाया था वो आपको यहाँ पर डील कर रहा हूं। कॉमेंसलिज्म में क्या होता था, एक को फायदा और एक को कोई फायदा या नुकसान नहीं। तो देखिए फायदा जिसको हुआ है स्पीसीज को उसका ग्राफ पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगा और एक को कोई फायदा या नुकसान नहीं हुआ तो इसका जो ग्राफ है वो कांस्टेंट रह जाएगा। और म्यूचुअलिज्म का ग्राफ आपको तो बता ही चुके हैं, इस तरीके से इसका होता था ग्राफ, वहाँ पे जिस तरीके से, उम, एक का, अ, अफेक्ट होता था तो दूसरा का भी लाइफ वैसे अफेक्ट हो जाता था। तो ये था आपका पूरा का पूरा डिटेल protocooperation तक। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग निगेटिव इंटरस्पेसिफिक रिलेशनशिप में वही जो आपका कंपटीशन है, एक्सप्लॉइटेशन है, एमेंसलिज्म है, उसको पढ़ेंगे गाइस, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उसके पहले हमारी इस प्लीज वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा जो रिलेशनशिप है वो और स्ट्रांग हो जाए और इसी तरह के वीडियो आपके पास पहुंचा सके।